अस्सलामुअलैकुम। ये है FaucetPay brand new CPM ad network. ये एड नेटवर्क मैंने पाँच दिन पहले इस वीडियो में शेयर किया था, लेकिन डे वन से मुझे ईमेल्स प्लस कमेंट्स आना स्टार्ट हुए हैं कि भाई FaucetPay ने एड रिजेक्ट कर दिया, एड पेंडिंग है, प्लस मैं अपने वेबसाइट के लिए पेड ट्रैफिक कैसे लूँ, क्योंकि ये वीडियो arbitrage रिलेटेड थी, ठीक है, FaucetPay plus traffic arbitrage, यानी कि ये जो FaucetPay ad network है, अगर आपकी वेबसाइट पर ट्रैफिक नहीं है तो आप पहले इस एड नेटवर्क की एड्स लगाओ अपने वेबसाइट में एंड उसके बाद आप अपने वेबसाइट को पेड ट्रैफिक दे सकते हो। मैं अभी अगेन भी आप लोगों को दिखा दूंगा, लाइव विड्रा भी लूंगा, यानी कि लाइव पेमेंट भी लूंगा एंड आप लोगों को दिखाऊंगा भी कि आप कैसे अपने वेबसाइट के लिए ट्रैफिक ले सकते हो। अगर आप लोगों ने ये तीन वीडियोस नहीं देखी, ये पूरा कोर्स है, तो भाई आप ऐसा करो, पहले ये तीन वीडियोस देखो, मैं लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ एंड उसके बाद आप ये वीडियो देखो, ठीक है जी। प्लस इस वीडियो के लास्ट में मैं इस थीम का गिव अवे भी करूंगा, पांच लोगों को ये थीम फ्री में प्रोवाइड करूंगा। मैं इस वेबसाइट के थ्रू जो है फिक करूंगा। ये इस वीडियो पर जितने भी कमेंट्स आए हैं, सॉरी इस वीडियो पर, ये जो पाँच दिन पहले अपलोड हुई है, इस वीडियो पर जितने भी कमेंट्स आए हैं, इन कमेंट्स में से मैं अभी पांच लोगों को ये थीम फ्री प्रोवाइड करूंगा एंड इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट वीडियो में भी इसी तरह से मैं कमेंट सेक्शन में से पांच लोगों को सेलेक्ट करूंगा। यानी कि अभी इस वीडियो पर जितने भी कमेंट्स आएंगे उन कमेंट्स में से मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर पांच लोगों को सेलेक्ट करूंगा। तो भाई आप प्यारा सा कमेंट करो, स्पैमिंग आपको नहीं करनी है, आप अपने टॉपिक रिलेटेड क्वेश्चन करो या किसी और टॉपिक रिलेटेड भी क्वेश्चन कर सकते हो कमेंट सेक्शन में। एंड अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्यारे भाई, आप में से मोस्टली अगर आप मेरी ओल्ड सब्सक्राइबर हो तो आपको पता होगा मैं हर वीडियो में अपने टॉपिक के अंदर इतना घुस जाता हूँ कि भूल जाता हूँ कि चैनल सब्सक्राइब करो। तो भाई कर दो चैनल को सब्सक्राइब अगर आप लोगों ने नहीं किया है। सबसे पहले मैं आपको अपना बैलेंस दिखाता हूँ। आप देख सकते हो मेरे वॉलेट में चालीस डॉलर है। एक दफ़ा इसको रिफ्रेश करते हैं, अगेन आप लोग नोट करो चालीस डॉलर है मेरे वॉलेट में। एंड मैंने अपनी वेबसाइट में जो H T M L five gaming site है उसके अंदर मैंने ये ऐड चेंज किया है। इस बार मैंने तीन सौ दो सौ पचास साइज़ का ऐड लगाया है। इस वीडियो में आप लोगों ने नोट किया होगा मैंने जो ऐड यूज़ किया था वो दूसरे साइज़ का था, ठीक है। बाद में मैंने इसको चेंज कर दिया था तीन सौ दो सौ पचास का। And total impressions all data आप चेक करें, तिरालीस यूएसडीटी, एक यूएसडीटी एक यूएसडी के बराबर होता है। तो टोटल जो है ऑल टाइम तिरालीस यूएसडीटी है एंड साठ हज़ार प्लस इंप्रेशंस है, चार सौ चौदह क्लिक्स आए हैं टोटल, ठीक है। अवेलेबल एड अर्निंग मेरे पास पंद्रह यूएसडीटी है। इधर मेरे पास बैलेंस है चालीस डॉलर। एक दफ़ा फिर से मैं रिफ्रेश करता हूँ, आप लोग अभी देखो, ठीक है, ये देखो। एंड इधर मैं अब क्लिक करता हूँ विड्रॉ एड अर्निंग। जैसे ही मैंने विड्रॉ अर्निंग पर क्लिक किया, ऊपर आप देख सकते हैं विड्रॉवल ऑफ पंद्रह यूएसडीटी वाज सक्सेसफुल, ठीक है। अभी इधर इसको मैं रिफ्रेश करता हूं तो भाई आप देख पाओगे, ये देखें कि जो अर्निंग है वो इंस्टेंटली जैसे ही मैंने इधर क्लिक किया विड्रा के ऊपर तो वो इधर आ गया, ठीक है। यानी कि ये जो है बिल्कुल इंस्टेंट होता है, इंस्टेंटली आपको पेमेंट मिल जाता है। इधर जब आपके पास आपके वॉलेट में बैलेंस आ जाएगा तो भाई इधर से फिर आप इसको विड्रा कर सकते हो किसी क्रिप्टो एक्सचेंज में, एंड क्रिप्टो क्रिप्टो एक्सचेंज से फिर आप अपने लोकल करेंसी में इसको विड्रा कर सकते हो, डेली आप पेमेंट ले सकते हो। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि आप जैसे देख सकते हैं मेरा जो ऐड है वो एक्सेप्टेड है। आप लोग जब करते हो मोस्टली लोग 90% लोग के पास जो है पेंडिंग है या रिजेक्ट हुआ है, बहुत सारे प्रॉब्लम्स है, तो उनको हम फिक्स करेंगे। सबसे पहले आप में से जितने भी लोगों ने इस टाइप का साइट क्रिएट किया है, ठीक है, इस टाइप का, तो आप लोगों ने क्या करना है, रिजेक्शन के पीछे जो मेन रीजन है ना वो मैं आप लोगों को बताता हूँ क्या है। आपका गेम मोनेटाइज हो या FaucetPay हो, भाई आपने ना अपनी वेबसाइट में आना है, ब्लॉगर में थीम के सेक्शन में आपको आना है, ठीक है। थीम के सेक्शन में आने के बाद इधर आप क्लिक करो एडिट एचटीएमएल के ऊपर। मैं अपना रिकॉर्डर एक दफ़ा देख लेता हूँ, ठीक है, हाँ ठीक है। एंड ये जब आपके पास ये एचटीएमएल ओपन हो जाएगा इस तरह से, तो आपने ना अपने कीबोर्ड से यहाँ पे इंटर करना है कंट्रोल प्लस एफ। ये आप जैसे ही यहाँ पे इंटर कर दोगे तो आपके पास एक सर्च बार आ जाएगा। इस सर्च बार में आपको सर्च करना है नो इंडेक्स, ठीक है। मोबाइल में आपको कैसे करना है वो भी अभी मैं बता दूंगा। नो इंडेक्स के ऊपर क्लिक करके इसको सर्च करो, ठीक है। आप इसको इस तरह से सर्च करें, नो इंडेक्स लिख के इसको सर्च करो, ठीक है। आपने स्पेस नहीं देना है, डायरेक्ट नो इंडेक्स। सर्च करने के बाद भाई आपको 30, आप इधर नोट करें मोबाइल में आप इसको थोड़ा सा स्क्रॉल करो तो 30 लाइन के अंदर आपको ये नो इंडेक्स दिख जाएगा, ठीक है। आप देख सकते हैं नो इंडेक्स, नेम, रोबोट्स, यहाँ पे नीचे भी नो इंडेक्स है। जहां पे नो इंडेक्स है आपने नो को रिमूव कर देना है इस तरह से, जहां जहां पे नो इंडेक्स होगा आपने नो को रिमूव कर देना है इस तरह से। एंड then आपने अपने जो एच टी एम एल जो थीम है उसको आपने सेव कर देना है। बस ये काम आपको करना है। ये हमने क्यों किया, क्योंकि भाई आपका ये जो थीम है ये इंडेक्सेबल नहीं है, ये गूगल में इंडेक्स नहीं होगा, ना मेन यूआरएल होगा, ना आपके आर्टिकल्स होंगे। एडसेंस अप्रूवल के लिए, एमआई अप्रूवल के लिए या किसी third party ad network approval के लिए ये करना ज़रूरी है। तो ये मैं भूल गया था, ये मेरी तरफ से मिस्टेक हुआ है इस थीम के अंदर, ये एक प्रॉब्लम थी, लेकिन मुझे पता नहीं था। फिर मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे मेरे साथ शेयर किया कि भाई इंडेक्सेबल नहीं है, तो मैंने आप लोगों को अभी बता दिया कि इस तरह से आपने करना है ताकि आपका थीम, आपका वेबसाइट सर्च कंसोल में गूगल सर्च इंजन में इंजन में इंडेक्स हो जाए, ठीक है। अब आपने क्या करना है, जब ये वाला काम आप कर लो तो उसके बाद आपने अपने वेबसाइट को सर्च इंजन में ऐड करना है गूगल सर्च कंसोल में, और वन बाय वन जो है आपके सारे ये जो गेम्स है ये इंडेक्स हो जाएंगे। आप कोशिश करें यूनिक गेम्स, क्योंकि सारे लोगों ने सेम टाइप का डोमेन लिया हुआ है, सेम टाइप के आर्टिकल्स ऐड कर रहे हैं, गेम्स ऐड कर रहे हैं। आप ऐसा करें कि यूनिक गेम ऐड करो और जितने गेम्स ऐड कर सकते हो। इस तरह से आपकी ये जो लोगो है इसको चेंज करो, आपकी ये जो पेजेस है terms and condition, privacy policy, आपने आना है इस पेजेस के सेक्शन में। 90% लोगों ने ये पेजेस बनाए ही नहीं है, ठीक है, और ना ही सर्च कंसोल में साइट ऐड है, डायरेक्ट आप अप्लाई करते हो। तो ये जो FaucetPay है, अब जैसे ही मैंने इसको शेयर किया वीडियो में तो आप लोगों को पता है कि भाई अब देखिए इस वीडियो के ऊपर 4000 व्यूज है, मैं भी इसमें से मिनिमम 500 से 600 लोगों ने तो अप्लाई किया होगा, कम से कम 500 से 600 लोगों ने अप्लाई किया होगा। तो मैं भी कि जो FaucetPay है, बल्कि यही पॉसिबल है कि FaucetPay को लगा होगा कि कोई इलीगल एक्टिविटी हमारे एड नेटवर्क, क्योंकि इनका एड नेटवर्क बिल्कुल न्यू है, तो इनको लगा होगा कि इलीगल एक्टिविटी हो रही है, तो इस वजह से 90% एड्स इन्होंने रिजेक्ट कर दिए हैं, ठीक है। तो आपने क्या करना है, बिल्कुल ध्यान से अब आप इस वीडियो को नोट करो, बिल्कुल ध्यान से। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं FaucetPay का लिंक दे दूंगा, आप देखते जाओ कैसे आपको करना है बिल्कुल स्टार्टिंग से। आपके पास गेमिंग साइट हो या नॉर्मल साइट हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, गेमिंग साइट के से भी के अंदर भी लगा सकते हो एड्स एंड नॉर्मल साइट के अंदर भी लगा सकते हो। एंड फिर अगर आपकी वेबसाइट पर ट्रैफिक नहीं है तो ट्रैफिक आपने कहाँ से लेना है, arbitrage कैसे करोगे। अच्छा, ये जो है ना, इसके लिए मैंने टोटल उन्नीस डॉलर स्पेंड की है, यानी कि ऑलमोस्ट मुझे चौबीस यूएसडीटी का प्रॉफिट हो गया है। और अब इसको मैं और ज़्यादा इंक्रीज करूंगा, ठीक है, इसको और ज़्यादा इंक्रीज करूंगा। पिछली वीडियो में साठ डॉलर लाइव विड्रा किए थे, इसमें चौदह पंद्रह कर दिए। मैं अपने कोर्स में बिजी हूँ, कोर्स से जैसे ही फ्री हो जाऊंगा तो इसको मैं और ज़्यादा इंक्रीज करके आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो आपने यहाँ पे गेम्स ऐड करने हैं, लोगो चेंज करना है और पेजेस के सेक्शन में आपको आना है और अबाउट के ऊपर आप क्लिक करो, इधर आप अपना ईमेल ऐड करो, ठीक है, अबाउट अपना एंटर करो कि ये जो साइट है ये गेमिंग रिलेटेड है, यहाँ पर मैं गेमिंग रिलेटेड डाटा शेयर करूंगा। आप रोमन उर्दू में लिख लो या आप हिंदी में लिख लो या इंग्लिश में लिख लो, लेकिन अबाउट आपको देना है। उसके बाद कॉन्टैक्ट के अंदर आप अपना ईमेल दो, ठीक है। उसके बाद ये जो प्राइवेसी पॉलिसी है, यहाँ पर आपने क्या करना है, गूगल में आपको सर्च करना है प्राइवेसी पॉलिसी जनरेटर, तो ये आपको मिल जाएगा भाई। आगे के स्टेप्स आप फॉलो करो, इस वीडियो में बताऊंगा तो वीडियो लंबी हो जाएगी। यूट्यूब में आप सर्च कर सकते हो how to create make privacy policy page, तो वहां पे आपको दिख जाएगा। आपने यहाँ से उसको कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देना है और इसको अपडेट कर दो, ये पेजेस आपके ऐड हो जाएंगे। कुकी स्टेटमेंट एंड ये जो टर्म्स एंड कंडीशन है इसको आप इस तरह से डिलीट कर सकते हो, इसकी ज़रूरत नहीं है इस वेबसाइट की के लिए हमें ज़रूरत नहीं है इन पेजेस के, ठीक है। आपने भाई क्या करना है कि गेम्स ऐड करने हैं ज़्यादा, ठीक है। कोशिश करें कि हर एक गेम के साथ आप जो है डिस्क्रिप्शन ऐड करो। डिस्क्रिप्शन कैसे ऐड करोगे? अब जैसे ये गेम मोनेटाइज है, मैं ऑलरेडी आपको पार्ट वन पार्ट टू के अंदर बता चुका हूँ, यहाँ पर ज़्यादा टाइम मैं इसके ऊपर स्पेंड नहीं करूँगा, ठीक है। अच्छा, ये नीचे जो terms and condition and contact का जो पेज है, इसको फिर आप डिलीट कैसे करोगे? आपने आना है लेआउट के सेक्शन में एंड यहाँ पर आपको जो है मिल जाएगा भाई आपका पुटर सेक्शन, यहाँ पर आपको फाइंड कर देना है। आई थिंक यहाँ पे हमें नहीं मिलेगा, तो अगर यहाँ पे नहीं है भाई फिर आपने क्या करना है, अपने थीम वाले सेक्शन में जाना है एंड यहाँ पर आने के बाद एडिट एचटीएमएल पर क्लिक करो। यहाँ पे अबाउट लिखा हुआ है, तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे उसी तरह से कंट्रोल प्लस एफ को एंटर करता हूँ, अबाउट को आप सर्च करो इस तरह से, ठीक है, एंटर करो। अबाउट सर्च करने के बाद सारे पेजेस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। अब ये वाला वो पेज है privacy policy terms and condition. तो अगर आपको ये टर्म्स एंड कंडीशन वाला पेज रिमूव करना है तो आप डायरेक्ट इस कोडिंग को यहाँ से लेकर ना यहाँ तक आप इसको रिमूव कर दो। पहले आप इसको इस तरह से कट कर दो, अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो बाद में आप उसको ऐड कर सकते हो। दूसरा मुझे जो स्टेटमेंट वाला है कुकी स्टेटमेंट, ये भी मुझे रिमूव करना है, तो मैं इस पेज को भी रिमूव कर देता हूँ। एंड जब आपका पेज रेडी हो जाएगा आपके ब्लॉग में, मैं आपको दिखाता हूँ। आप देख सकते हो यहाँ पे ये डॉट लगा हुआ है, यहाँ पर भी डॉट है, तीनों पेजेस में यहाँ पे डॉट लगा हुआ है। आपने क्या करना है, इस डॉट को आपने रिमूव करना है। अगर आप ये डॉट रिमूव नहीं करोगे तो आपके जो पेजेस है वो विजिट नहीं होंगे, ठीक है। तो आपने इन तीनों डॉट्स को इस तरह से रिमूव करना है एंड then इसको अपडेट कर दो। अभी मैं यहाँ पर आ जाता हूँ, ये जो प्राइवेसी पॉलिसी पेज है इसके अंदर मैं कुछ अपडेट करता हूँ। लाइक यहाँ पर मैं लिखता हूँ दिस इज़ प्राइवेसी पेज, ठीक है, ये मैंने लिख दिया प्राइवेसी पेज, ठीक है। ये लिखने के बाद अब मैं इसको अपडेट करता हूँ, मुझे पता है गलत लिख दिया लेकिन ठीक है, बैक जाता हूँ एंड बैक आने के बाद अब मैं इस पेज को यहाँ पे वेबसाइट को मैं विजिट कर देता हूँ, ठीक है। डॉट्स यहाँ पे जो तीन डॉट्स थे वो मैंने रिमूव कर दिए हैं। अब मैं इस प्राइवेसी पॉलिसी के ऊपर क्लिक करता हूं तो आप देख सकते हैं, देखें दिस प्राइवेसी पेज, ठीक है, this is privacy privacy policy page. तो आपने इसको फिर अपडेट कर देना है, इस तरह से आपका काम हो जाएगा, ठीक है। ये दो काम आपको करने हैं, नो इंडेक्स वाला एंड ये पेजेस वाला, एंड गेम्स आपको प्रॉपर ऐड करने हैं। गेम मोनेटाइज जो है, जब भी आप किसी गेम के ऊपर क्लिक करते हो एंड इसको अपने वेबसाइट के अंदर एम्बेड करते हो तो ये आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन भी प्रोवाइड करता है, डिस्क्रिप्शन भी आपको ऐड करना है, कैटेगरी वेबसाइट का आपने होम पेज वाला यूआरएल लेना है एक दफ़ा, ठीक है। होम पेज का यूआरएल कॉपी करो, इधर आप सेलेक्ट करो ये वाला ऐड, ठीक है, ये वाला ऐड एंड पेज का यूआरएल पेस्ट करो। यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है, I am not a robot होगा, इसको आप फिल कर दो, क्रिएट ऐड यूनिट के ऊपर क्लिक करो तो आपके पास इस तरह से ये जो कोड है एचटीएमएल कोड आपके पास आ जाएगा। नहीं तो आप दोबारा इसके ऊपर क्लिक करो एंड यहाँ पे स्क्रॉल करो तो ये आपका कोड है, ठीक है जी। कोड को आप कॉपी करो। अब क्योंकि मैंने होम पेज का यूआरएल कॉपी किया था तो मैं इस ये जो ऐड है, इस ऐड को मैं होम पेज के अंदर लगाता हूँ, मैं इसको साइड बार के अंदर लगा देता हूँ, ठीक है। तो ये साइड बार है, इसको मैंने पेस्ट कर दिया। अब मैं अपने वेबसाइट को करता हूँ व्यू ब्लॉग के ऊपर क्लिक, तो भाई आप यहाँ पे देख पाओगे कि ऐड जो है, ये देखिए ऐड यहाँ पे सक्सेसफुली डिस्प्ले हो गया, शो हो गया। अब आपने क्या करना है, अगर आपके पास नियॉन डॉट टुडे है, मैं वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जो न्यू लोग हैं जिनको नहीं पता नियॉन डॉट टुडे का, वहां से आप इसको थोड़ा सा ट्रैफिक दो। पेड ट्रैफिक आपको अभी नहीं देना है, आप नियॉन डॉट टुडे से थोड़ा सा ट्रैफिक दो। जब आपका ये एक ऐड आपको लगाना है, सिर्फ एक ऐड, जब आपका ये एक ऐड यहाँ पे एक्टिव हो जाएगा, ठीक है, जब ये स्टेटस जो है आप देख सकते हैं पेंडिंग रिव्यू है, जब ये एक्टिव हो जाएगा, दो दिन भी लग सकते हैं, तीन भी लग सकते हैं, चार भी लग सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा लोगों ने अब अप्लाई किया है, तो अब वो इंस्टेंट वाली बात तो यहाँ पे ख़त्म हो गई, ठीक है। अब मैं भी करूँगा तो मेरे पास भी यही प्रॉब्लम होगा, तो आपको वेट करना है। जब ये स्टेटस आपका एक्टिव हो जाएगा उसके बाद आप इसी कोड को लो एंड भाई जितने पेजेस के अंदर आप ऐड करना चाहो या कई और मल्टीपल टाइम आप इसको फिर यूज करो, लेकिन स्टार्टिंग में वन एक वन टाइम वन टाइम आप होम पेज का यूआरएल लो, ऐड करो और एक दफ़ा इसको ऐड करो, क्योंकि बहुत ज़्यादा जब आप स्टार्टिंग में मल्टीपल इसको ऐड करते हो तो बोट जो है वो आपके साइट को क्रोल ही नहीं कर पाता, ठीक है, क्रोलिंग नहीं हो पाती, उस वजह से डायरेक्ट रिजेक्शन आता है। आप इनकी प्राइवेसी पॉलिसी को नोट करो या रीड करो तो आप समझ जाओगे, ठीक है। एक आपको ये काम करना है, अपने वेबसाइट के अंदर आपने प्रॉपर पेजेस ऐड करने हैं, गेम्स ऐड करने हैं, डिस्क्रिप्शन प्रॉपर आपने वेबसाइट को सही से डिजाइन करना है। उसके बाद आप FaucetPay का ऐड लगाओ एंड वेट करो। जब आपका ऐड एक्टिव हो जाएगा, अगर अभी जितने भी लोगों का रिजेक्ट हुआ है आप इनको कांटेक्ट कर सकते हो कि मेरा अलग साइट है, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोगों ने, कुछ भाइयों को मैंने कहा था कि आप कांटेक्ट करो, उन्होंने कांटेक्ट किया, दो इंडियंस ने मुझे कांटेक्ट किया था, मैंने उनको कहा कि आप इनको मैसेज करो, कर देंगे। इन्होंने मैसेज किया, इनकी एड्स जो है वो एक्टिव हो गए हैं, ठीक है, क्योंकि इनको लग रहा है कि अब आप लोगों ने जो साइट सप्लाई की हैं वो सारे सेम नाम के हैं और सेम थीम के हैं, गेम्स भी सेम हैं, तो इस वजह से इनको जो है कभी कभार ऐसा हो जाता है कि एड नेटवर्क को लगता है कि इलीगल एक्टिविटी हो रही है, क्योंकि इनका एड नेटवर्क बिल्कुल न्यू है, ठीक है। जब आपका ऐड यहाँ पे एक्टिव हो जाएगा भैया, उसके बाद आपको पेड ट्रैफिक लेना है। अब पेड ट्रैफिक कहाँ से लेना है मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका था, लेकिन आप लोग वीडियो को पूरी देखते नहीं हो तो इस वजह से आप लोगों को पता ही नहीं चलता। आपको भाई देखिए क्या करना आपको ये है, पहले तो आप FaucetPay का ये जो अर्न वाला सेक्शन है यहाँ पर आपको ये faucet लिस्ट मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर जितने भी ये फोसेट्स हैं, जैसे add B T C dot top है, इसको मैं विजिट करके आपको दिखाता हूँ इनका, अभी आप देखते जाओ भाई होगा क्या, ठीक है। ये बी टी सी डॉट टॉप है, at B T C dot top, इसको आप लॉगिन करें, अपना अकाउंट क्रिएट करो, अगर आपके पास अकाउंट नहीं है तो अपना अकाउंट क्रिएट करो। एंड अकाउंट क्रिएट करने के बाद आपने इस पीटीसी साइट से अपने वेबसाइट के लिए ट्रैफिक लेना है। आप वैसे जो एक्सपर्ट्स लोग हैं जो ज़्यादा अर्निंग करना चाहते हैं और उनको blogging को blogging के बारे में प्रॉपर पता है, उनके माइंड में एक क्वेश्चन आया होगा कि क्या ये लीगल है? तो प्यारे भाई बिल्कुल लीगल है। FaucetPay एक पीटीसी साइट है, एड बीटीसी एक पीटीसी साइट है। FaucetPay भी आपको यहाँ पर जब आप ये पेड टू क्लिक के ऊपर क्लिक करते हो तो यहाँ पे देखिए आपके पास बहुत ज़्यादा ये पीटीसी साइट्स है। जब आप व्यू के ऊपर क्लिक करते हो तो ये कहते हैं कि आप 10 सेकंड के लिए इस ऐड को देखो, आपको इतने सेंट्स मिल जाएंगे, zero point triple zero three five dollar आपको मिल जाएंगे। तो इन इस FaucetPay के पास, FaucetPay ad network के पास जो एड्स है वो सारे क्रिप्टो रिलेटेड एड्स है, मीम कॉइन्स है, faucet साइट्स है, जितने भी न्यू फोसेट्स आते हैं वो इनके पास आते हैं। या जो मीम कॉइन्स है भाई बिलियन डॉलर्स की इनकी बजट होती है, जो मीम्स कॉइन्स है, कॉइन्स की जो ओनर्स होते हैं, लाइक जो एक्सचेंजेस होते हैं, डेक्स एक्सचेंजेस, वो बिलियंस ऑफ डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट करते हैं एडवर्टीजमेंट के ऊपर। एंड FaucetPay तो भाई ऑलरेडी क्रिप्टो मार्केट में है, तो भाई इससे बेनिफिट उठाओ। फ्री में ये मेथड शेयर किया है, इससे बेनिफिट उठाओ। तो आप अगर अपने वेबसाइट के अंदर इनकी एड्स लगाओगे और फिर पीटीसी साइट से ट्रैफिक दोगे तो भाई ये बिल्कुल भी इलीगल नहीं है। जो भाई कहता है इलीगल है, आकर मुझे प्रूव कर दो, मैं लाइव आ जाऊंगा, मुझे प्रूव कर दो, किसी भी तरीके से मुझे आप प्रूव कर दो कि हाँ भाई आप प्रूव करोगे ये अब इलीगल है, ठीक है। तो भाई सारा काम जो है ना यहाँ पे पीटीसी का है, पे टू विजिट का है, यहाँ पर भी यहाँ पर भी। तो आपने अपनी वेबसाइट को इन जैसो साइट से ट्रैफिक देना है। अब यहाँ पे देखिए एड बीटीसी डॉट टॉप है, हर एक पोस्टेड साइट में यहाँ पे एडवर्टाइज का सेक्शन होता है। यहाँ पे देखिए ये सर्व एड्स के नाम से एक सेक्शन होगा आपके पास, इसके ऊपर आप क्लिक करो तो भैया ये एड्स मैंने रन किए हैं, आप देखते जाओ ये सारे एड्स मैंने रन किए हैं, ठीक है। तो आपने यहाँ पर एड रन करना है। इस तरह से यहाँ पे मैंने पिछले वीडियो के अंदर भी शेयर किया था, ये है वी पोसेट। अब वी पोसेट जो है ये भी एक जो है एक तरह से पोसेट साइट है, ठीक है। जैसे एड बीटीसी है ये भी एक पोसेट साइट है। तो यहाँ पर भी मैंने इसका तो मैंने बिल्कुल प्रॉपर आप लोगों को सिखाया था कि कैसे, क्योंकि ये बहुत अच्छा रिजल्ट दे रहे हैं, मुझे अच्छा रिजल्ट दे रहे हैं, आप लोगों का नहीं पता। मैं इस वजह से प्रॉपर आप लोगों को गाइड नहीं कर रहा, ट्रैफिक लेने का जो मेथड है वो इस वजह से प्रॉपर गाइड नहीं कर रहा, क्योंकि भाई अगर आप लोगे जो मैं जिस जो साइट्स मैं आपके साथ शेयर करता हूँ वो जाहिर सी बात है पहले मैंने यूज़ किए हैं। आप ऐसा करें कि खुद रिसर्च करके यूनिक साइट्स यूज़ करो। अगर आप यूनिक साइट्स यूज़ करोगे तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर जो है ऑलरेडी इनके जो विजिटर्स ने, इनके पास जो विजिटर्स है वी पोसेट के पास, उन्होंने मेरा ऐड देखा है बार बार। अगर आपके पास यूनिक विजिटर्स आएंगे तो आपको अच्छा प्रॉफिट होगा। मैंने इस चीज़ को खुद अभी फेस किया है, मैंने कुछ अलग-अलग पोस्टेड साइट से ट्रैफिक दिया हाफ हाफ डॉलर का, तो मुझे बहुत अच्छा, मैं हैरान हो गया, सबसे बेस्ट रिजल्ट एडीएक्स arbitrage से भी बेस्ट रिजल्ट, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये पोस्टेड साइट्स मिल जाएंगे। यहाँ पे जैसे आपको दिखाया था ये पोस्टेड साइट्स है, इनको आपने विजिट करना है और इनसे आपने ट्रैफिक लेना है अपने साइट्स के लिए। अब आप कहोगे भाई डिपॉजिट कैसे करूंगा, तो डिपॉजिट के लिए आप इसी FaucetPay को यूज करो। आप ऐसा करो कि अपने बाइनांस अकाउंट में जैज़ कैश, इजी पैसा, पेटीएम या बांग्लादेश में आपकी जो लोकल करेंसी है वो आप बाइनांस के अंदर डिपॉजिट करो। आपको, आप बीटीसी, सॉरी एलटीसी या फिर डोज कॉइन या यूएसडीटी परचेस करो पाँच दस डॉलर का, एंड then आप बाइनांस से पेमेंट को यहाँ पे ट्रांसफ़र कर दो। ये आपके पास ये एलटीसी का एड्रेस है, आप इस एड्रेस को लो, बाइनांस से ट्रांसफ़र कर दो अमाउंट। एंड then हर एक faucet साइट में आपके पास ऑप्शन होता है FaucetPay का, आप डायरेक्ट FaucetPay से अमाउंट ऐड कर सकते हो। यहाँ पर भी आपके पास FaucetPay का ऑप्शन है, आप एडवर्टाइज के सेक्शन में आओ, डिपॉजिट के ऊपर क्लिक करो, ये देखो आपके पास ये FaucetPay का ऑप्शन है, ठीक है। आपने हर एक, हर एक faucet साइट में FaucetPay का ऑप्शन होता है, आपने अमाउंट ऐड करना है, एक डॉलर या दो डॉलर मिनिमम पाँच पचास सेंट से भी आप ले सकते हैं। एंड उसके बाद आपने अपनी वेबसाइट के लिए ट्रैफिक लेना है। जहाँ पर आपके ज़्यादा एड्स लगे हैं, अगर होम पेज के अंदर ज़्यादा एड्स है तो होम पेज का यूआरएल दो, आर्टिकल के अंदर ज़्यादा ऐड है तो आर्टिकल का लिंक दो। एंड सिर्फ FaucetPay की एड्स नहीं, साथ साथ में आप ऐसा करो कि आप मोनीटैग की एड्स ऑटो लगा दो या किसी और एड एडस्टीरा को भी आप ट्राई कर सकते हो, लेकिन वो अच्छा रिजल्ट नहीं देगा। आप साथ में मोनीटैग को यूज़ कर सकते हो, मोनीटैग की एड्स साथ लगाओ, एड्स लगाओ तो आपको मोनीटैग से भी अर्निंग होगी एंड इधर आपको FaucetPay से भी अर्निंग होगी। लेकिन आपको वेट करना होगा, जब आपका एड आपका एक्टिव हो जाएगा उसके बाद आपको करना है। मेन प्रॉब्लम ये है कि ज़्यादा लोग जाते हैं तो इस वजह से रिजेक्शन आता है, पेंडिंग हो जाता है। आप लोग थोड़ा सा टाइम दो, ऐड जब आपके पास एक्टिव हो जाएगा उसके बाद आप करो। एंड जितना आप ज़्यादा टाइम दोगे उतना ही आपको बेनिफिट होगा। बाद में जब वेबसाइट का एज ओल्ड हो जाएगा तो आप एडसेंस के लिए अप्लाई करो, ठीक है जी। लास्ट में आते हैं भाई, ये हो गया वीडियो, ये कुछ पॉइंट्स मैंने आप लोगों को क्लियर कर दिए हैं कि ये ये काम आपको करना है। मैं एड नेटवर्क जो ट्रैफिक सोर्स है वो आप लोगों को, अभी मैं आपको ये रिकमेंड नहीं कर रहा कि आप इसको यूज़ करो एंड एड बीटीसी को यूज़ करो, क्योंकि ये मैंने वीडियो के अंदर शेयर कर दिया। आप कोशिश करो यहाँ पे जो मजीद है या आप गूगल में सर्च करो क्रिप्टो faucet साइट लिस्ट, तो आपको लिस्ट मिल जाएगा। यूनिक यूनिक आप जो है ऐसा करो कि फाइंड करो, रशियन साइट्स को यूज़ करो, बहुत सारे साइट्स है, गूगल में सर्च करो, ठीक है, एंड then वहाँ से ट्रैफिक लो। अब आते हैं भाई गिव अवे की तरफ, तो मैं इस वीडियो का लिंक ले लेता हूँ। इसके ऊपर एक सौ चालीस कमेंट्स है, लेकिन मैं हर किसी को रिप्लाई देता हूँ तो इसमें से ज़्यादा मेरे भी कमेंट्स है। मैं यहाँ पर ऐसा करता हूँ कि देख लेता हूँ पैच करके कि कितने कमेंट्स हैं टोटल, ठीक है। और इस वीडियो पर जितने भी कमेंट्स आएंगे, डेढ़ सौ लाइक्स का टारगेट है, ये टारगेट भी आप कंप्लीट करें और जितने भी कमेंट्स आएंगे उनमें से इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के अंदर पाँच लोगों को पिक करूंगा। देखें आप यहाँ पे यूनिक कमेंट्स जो है वो नब्बे काउंट कर लेते हैं, नब्बे यूनिक कमेंट्स है। फर्स्ट विनर मैं यहाँ पे पिक कर लेता हूँ, पिकअप विनर के ऊपर करता हूँ क्लिक। तो भाई ये है नकीब अली, ये मेरा विनर है। भाई अगर आपने पहले से ही थीम लिया हुआ है तो फिर आप ऐसा करो कि मुझे बता देना, मैं आपके जगह पर किसी और को दे दूंगा। एंड आप ऐसा करो कि ये जो आपने कमेंट किया हुआ है, आखिर इंतज़ार ख़त्म हुआ, तो भाई आप इसी के नीचे रिप्लाई दो, फिर स्क्रीनशॉट लो, मुझे ईमेल करो कि भाई ये है मेरा कमेंट एंड मैं विनर हूँ, ठीक है। अगर आपने अड़तालीस नेक्स्ट वीडियो तक अगर आपने कांटेक्ट कर दिया तो मिल जाएगा, नहीं तो फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं ज़्यादा कर दूंगा, आपकी जगह किसी और को पिक कर लूँगा। ये हो गया एक विनर। दूसरा विनर देख लेते हैं भाई, ये है चाइना चाइनीज़ व्लॉग। तो चाइनीज़ भाई आप मुझे अपने रोमन उर्दू में ही मैसेज कर दो, क्योंकि चाइनीज़ और इंग्लिश मुझे आती नहीं है, तो आपको भी थीम मिल जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट, साथ में गाइड भी कर दूंगा। उसके बाद थर्ड विनर है हमारे पास ये जेम्स भाई। तो भाई जेम्स भाई आप भी मुझे कमेंट करो, ईमेल करो। ईमेल मैंने पिन कमेंट प्लस डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, kingbloggers at the rate hundred at the rate Gmail dot com. Fourth winner को काउंट कर ले, देख लेते हैं, तो ये है सर ज़मीर अहमद या जो भी है भाई, आपने भी आप भी विनर हो, ठीक है। फाइव को कर लेते हैं तो फाइव विनर है बीस्ट ब्रो चैनल। एंड जिसका नाम नहीं आया है नो प्रॉब्लम भाई, इस टॉपिक के ऊपर जितने भी वीडियोस आएंगे हर एक वीडियो के अंदर पाँच पाँच जो है मैं गिव अवेज करूंगा पाँच पाँच लोगों को, तो जितना हो सके मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों को फ्री, आप लोगों तक फ्री ये पहुंचा सकूं। तो भाई ये थी मेरी वीडियो, मैं उम्मीद करता हूं कि कुछ तो आप लोगों ने नया सीखा होगा अगर आपने वीडियो पूरी देखी है तो। एंड जिन लोगों ने कोर्स नहीं किया भाई, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप फ्री वाला कोर्स करें। एंड Paid Course अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो मैं कल प्रोवाइड करूँगा, आप मेरी रिसेंट वीडियो देखो एंड उसको ज्वाइन करो। अगर मैंने कोई मिस्टेक किया है वीडियो में तो उसके लिए सॉरी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।